नमस्कार मेरे दोस्त, आप देख रहे हैं Ravi Kumar 22 channel. Ravi Kumar 22 channel में आपका स्वागत है मेरे दोस्त। आज हम आप सबको कुछ ऐसा वीडियो लाए हैं आपके लिए मेरे दोस्त कि आपके घर पे सिलाई मशीन अगर है तो आप बाबिन डिब्बी बार बार लाते हैं, आप परेशान हो जाते हैं। आज हम इस वीडियो में बताएँगे कि बाबिन डिब्बी क्यों ख़राब होता है मेरे दोस्त। आप बार बार बाबिन डिब्बी लाते हैं, सिलाई मशीन तो सही रहता है मगर बाबिन डिब्बी हमेशा ख़राब हो जाता है। महीने में एक दो बाबिन डिब्बी ज़रूर लाते होंगे। आज हम इस वीडियो में बताएँगे कि बाबिन डिब्बी क्यों ख़राब होता है मेरे दोस्त। आइए इस वीडियो को देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए मेरे दोस्त। देखिए ये बाबिन डिब्बी है मेरे दोस्त, इस डिब्बे में रखा हुआ है बाबिन डिब्बी। ये छोटी सिलाई मशीन का बाबिन डिब्बी है मेरे दोस्त। इसमें आपको हम दिखाते हैं, खोल के दिखाते हैं कि क्यों ख़राब होता है बाबिन डिब्बी। जब आप सब ले जाते हैं घर पे तो ज़्यादा दिन नहीं चलता है, जल्दी से जल्द ख़राब हो जाता है मेरे दोस्त। आप परेशान हो जाते हैं बाबिन डिब्बी ख़रीदते ख़रीदते, इसलिए हम आपके लिए ये वीडियो बनाए हैं मेरे दोस्त। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन दबाइएगा मेरे को मेरे दोस्त। देखिए ये बाबिन डिब्बी है मेरे दोस्त। इस डिब्बे में से मैं एक डिब्बी निकाल करके आपको बताऊंगा। देखिए कि इसमें क्या होता है, क्यों ख़राब होता है, आप सब इतना क्यों परेशान रहते हैं। देखिए आपके घर पे रोज़ हमेशा हर हफ्ते आर्डर लगता है कि एक बाबिन डिब्बी लेके आओ, एक बाबिन डिब्बी लेके आओ। तो ऐसा क्यों है कि रोज़ बाबिन डिब्बी हर हफ्ते मंगवाते हैं। देखिए ये बाबिन डिब्बी है, ये इसलिए ख़राब होता है, इसको यूज करने के लिए बढ़िया से इसे यूज नहीं कर पाते हैं, इसलिए ख़राब होता है। देखिए ये पत्ती है लगा हुआ है, इसमें छोटा सा पत्ती लगा हुआ है, देख लीजिए। सबसे मेन चीज़ इसका पत्ती है, देख लीजिए। इसको नाखून से उठाती हैं, देख लीजिए। लड़की हैं या मतलब जे यूज करता है, देखिए अगर इसमें कचरा फंस जाता है तो इसको नाखून से इस तरीके से उठाती हैं। देखिए मैं उठा के आपको दिखा रहा हूँ, इस तरीके से इसे नहीं उठाना चाहिए मेरे दोस्त। इस तरीके से उठाने से बाबिन डिब्बी ख़राब हो जाता है। और इसमें और भी खासियत हैं, हम आपको बता रहे हैं। इस वीडियो को अगर पूरा देखिएगा तो आपको बार-बार बाबिन डिब्बी नहीं खरीदना पड़ेगा, इसलिए हम इस वीडियो को बनाए हैं, आपको हम बताते हैं। अगर इस बाबिन डिब्बी के अंदर कचरा फंस जाता है तो आप देख लीजिए, ये बाबिन में धागा भरा हुआ है, देख लीजिए, और वो डिब्बी रहता है, ये बाबिन है, इसको अंदर डाल दीजिए। और इसके बाद में आप बाबिन को ऊपर से अंगूठे से दबा लीजिए। पहले तो इसे धागा निकाल लीजिए। इस तरीके से धागा निकालने के बाद में आप इस तरीके से अंगूठे से दबा लीजिए। दबाने के बाद जब आप धागा खींचेंगे हल्का सा तो बा पत्ती जो है देख लीजिए उठ जाएगा। देख लीजिए उठ रहा है कि नहीं उठ रहा है, देख लीजिए।
इस तरीके से उठेगा। तो जब हल्का सा पत्ती उठ जाए, बस आप फूंक दीजिए मुंह से, और फूंक देंगे तो उसमें जो कचरा रहेगा वो निकल जाएगा, फिर बाबिन डिब्बी सही हो जाएगा। अगर आपका कचरा नहीं निकल रहा है तो आराम से सुई, पतली सुई से आराम से कचरा निकाल लीजिए। और एक चीज़ और है, अगर आप धागा लगा दिए हैं और धागा बहुत ज़्यादा टाइट निकल रहा है तो इस चीज़ को आप चाकू से या पेचकस से आप देख लीजिए, छोटा सा बोल्ट लगा हुआ है, इसको हल्का सा ढील कर लीजिए। और इसके बाद में आप थोड़ा सा ढील करने के बाद फिर आप ट्राई कर लीजिए खींच के कि धागा सही निकल रहा है या नहीं निकल रहा है। ना तो ज़्यादा ढीला होना चाहिए धागा और ना ही टाइट होना चाहिए, बहुत मीडियम धागा निकलना चाहिए, तभी सिलाई मशीन बढ़िया से चलेगा। देख लीजिए, हम आपको इस वीडियो में बहुत अच्छी तरीके से समझा रहे हैं मेरे दोस्त। देख लीजिए, अगर आप बढ़िया से देख के और समझ जाएंगे तो बाबिन डिब्बी आपको बार-बार नहीं लाना पड़ेगा मेरे दोस्त। देख लीजिए, इसको थोड़ा सा और ढीला करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा ज़्यादा टाइट है। देख लीजिए, बस अब अब ये सेट हो चुका है मेरे दोस्त। अब हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरे दोस्त, और इसी तरीके से सेट करिएगा, बार-बार नहीं खरीदना पड़ेगा। अब तब तक के लिए नमस्कार।